हेलो फ्रेंड्स, मैसेल्फ सुष्मा माले, तुडे वी आर गुइंग टू लर्न चाप्टर नंबर 6, बायो मॉलेक्यूल्स बायो मॉलेक्यूल्स मींज, जे कॉमन इलिमेंट्स अपन बगतस्तो, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, या सार के जे कॉमन इलिमेंट्स अपन पहादो, त्या मत दे, अपलेला लक्षा तित्त की, ये सगे बायो मॉलेक्यूल्स है, और्गानिक आनी इन और्गानिक मटेरियल पस्युन बन लेले अच ता या इन ओर गे ऑरगनिक और नि सब्स लेढ ही आन्य गयानी के ये बायो मालीक्यूल ९ा Kenny त्याम के आपन्य साइशचर देन सट ग्लासिफिकेशन आले अधंता पर अन्य लंद पर आन्य चाड्य तर, macromolecules मदे polysaccharides, त्यानंतर polypeptides, polysaccharides, polypeptides, polynucleotides, त्यानंतर, macromolecules मदे, macromolecules मदे, बगा, macromolecules मदे, जे एक्तम साइज ने छोटे असले ले molecules असता, त्यां, macromolecules मदे, त्यां, macromolecules मदे, त्यां, macromolecules मदे, दोन टाइप्स मदे, divides आले ले अपलेला दिस्ता, त्यां ची दोन टाइप्स अपन पहलें, एक असता saturated fatty acid आनी दुसरा, unsaturated fatty acids, त्यां ची एक्जांपल हैं, मी तुमाला, त्यां पार्ट मते सांगित लेले आहें, आत्ता प्रेंता, अपन polysaccharides, बंचेज काय, कार्बोहेट्रेट्स, जे simple sugar पसुन तयार होता सता, त्यां कार्बोहेट्रेट्स चे टाइप्स अपन पहलें, जे होतें, monosaccharide, disaccharide, polysaccharide, त्यांन अपन पहलें, आमाईनो एसिड पसुन तयार होनारे proteins, आनी पूर्चा पार्ट मांदे, माक्चा, मंजे आत्ता परेंत सचे जित के पार्ट में, तुम्हाला बायो मालेकुल से सांगित ले, त्यां मदे अपले, यह सगया प्रकार्चे जिकाई स्टडी आए ही, टॉपिक्स आहे थे, आपन अब्यस लेले आहे, त्यास प्रमाने, माक्चा पार्ट मदे, polynucleotide, मंजे सकाई, DNA, RNA अनी प्रोटी नुकलिक अईसीड, कैसा आपन माक चापार्ट मदे अब्यस केला, तैसे डाइग्राम महीं संगले प्रकार स्टडी के लिया है, तेचा वर विचार ले जानारे क्वश्चन्स जा प्रमाने, त्यास प्रमाने पुर्चा पार्ट मदे, आत्ता चा पार्ट मदे, RNA मझे नेमक काई है अपलेला बगैसे आरेने मंजे राइबो न्यूकलिक एसीड तर जसे डियेने चा आपन अब्वेस केला डियेने ही जनेटिक मटेरियल अस्तन ते जनेटिक मटेरियल चा बेसवर अस पूट चे जन्रेशन फॉर्म होतास तो कि वह जिक है अपला मदे हेरीडिटर ही चे TOPOOK मढी अपला लग्साद केचे राम नॉक्लिक एक रीबो नॉकलिक एसी त्राइल न॥ राम यह जाता है तो राइब कन शक्षाब जा शो थो राम न॥ी पाई एक穴्द न स्जाक था नॉक्जय तो तर है आःबो न॥े डार डोल तरी पॉंथा देरिकोन खासे फेर्सेरी अपलेला योडम आईता है कि DNA आनी RNA ये जे नुकलिक नुकलिक असिड ससता है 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 हेरिडिटी मटेरियल मनून ओलक ले जाता है पन है या पैकी जो DNA हां हेरिडिटरी मटेरियल आहे हां अल और्गानिजम थो हेरिडिटरी मटेरियल मनुन फंक्शन करता से अंतले के ona कि सिआखे वर RNA हां हा जो ए हेरिडिटरी मटेरियल मनून ओलक ले जाता है तो तर्गयायाची ओर्गानिजम्स मदे पहलेला फंक्शन करता ना दिसत नहीं तोवक्त तोबेको मोजाइक वाईर आनी काही आरेने वाइरस मन्दे हेरीडिटरी फंक्शन करता स्तों मन्जेस काही जीन्स कैरी करने चो हेरीडिटी पूर्चा जन्रेशन मन्दे जे काही एक एंसिस्टर पासों नेक्स जन्रेशन मन्दे जे काही जीन्स ट्रांस्पॉर्म होता स्ता ते ट्रांस्पॉर्म होने करना चा काम DNA करतास तार मनु तन्ना हेरीडिटरी मतेरियल मतला जाता पन RNA ला ही हेरीडिटरी मतेरियल मतला जाता पन RNA हे फक्त वाइरसे समद्दे हेरीडिटरी मतेरियल मनु वर्क करतास त अधर्वाइस DNA समद्दे हेरीडिटरी मतेरियल मनु वर्क करता आरेने कंसिस्ट ऑफ सिंगल स्ट्रेंड ऑफ पॉलिनुकलियोटाइट चेन आरेने हा या प्रकारे सिंगल स्ट्रेंड असतो डबल स्ट्रेंड नसतो पन तो डबल स्ट्रेंड भनून कही कही ठीकानी पाहिला मियत असतो जस रियो वाइरस आनि उन ट्यूमर वाइरस रियो वाइरस आनि उन ट्यूमर वाइरस मदे डियेने चा स्ट्रक्चर जया प्रमाने अपलेला डबल स्ट्रेंड दिसते त्यास प्रमाने अपलेला आरेने चा स्ट्रक्चर सुद्धा डबल स्ट्रेंड चा रुपात पाहिला मियत असतो मते कोटले यही था पक्त पहला में था रियो वाइरस आनी उन ट्यूमर वाइरस otherwise it is single stranded it is single stranded DNA RNA material ribosugar present instead of the deoxyribosugar DNA मदे deoxyribosugar present असते तर RNA मदे ribosugar present असते हाँ difference आप लेला लक्षाटे वाईचा है कि DNA आनी RNA मदे नेमका difference काया है तर DNA मदे deoxyribosugar present असते आनी RNA मदे ribosugar present असते त्यास प्रमाने DNA हे double stranded असतो DNA हे double stranded असतो आनी RNA हे single stranded असतो कदी तरी सते मजे यो वाईरस कि वा उन ट्यूमर वाईरस मदे ते अपलेला double stranded पाहला में असतो otherwise it is single stranded त्यास प्रमाने तैस हेरिडिटरी फंक्शन हे फक्त अपन टोबैको मोजाइक वाईरस मदे पावुशकतो कि वा काईस RNA वाईरस जी असता त्यामदे अपन RNA जो हेरिडिटरी फंक्शन अपलेला पाहला में अतसता otherwise nucleic acid, sorry DNA is the हेरिडिटरी material in all organisms living organisms या प्रकरे अपन ribonucleic acid में RNA मैंजे नेमक काया चे characteristics या लक्षाद घितले तैस प्रमाने तैस चे characteristics प्रमाने चापन DNA आणी RNA मदला डिफरंस लक्षाद घितला जैने करून तुम्हाला जर DNA आणी RNA मदला डिफरंस विचार लागेला तल तुम्ही या प्रकारे तेचा अरून पॉइंट तयार करू शकताद अशा प्रकार चे चार पॉइंट तुमाला इजी ली डिफरेंस मदे लीता एना रहे 1, 2, 3, 4 मझे गिव दिफरेंस इन आरेने अन डिएने देन यू विल गिव दिज फोर पॉइंटस अस कंकेर तो डिएने अधर्वाय गिव दो कारेकरिस्टिकस ओ राइबोनुक्लीक श्य राइट शाओ नॉट on आरेने देन अल्सो यू विल गिव दिज फोर पॉइंटस ते फोर पॉइंट्स आपन as comparison मनों DNA चा comparison मनों लक्षाद गेतले आता पूर्च एक काही पॉइंट काही कारेक्टर से आपन RNA चे बगुया जा मदे यूरेसील प्रेजेंट अस्ता RNA मदे काय प्रेजेंट अस्ता यूरेसील प्रेजेंट अस्ता DNA मदे थाइमिन प्रेजेंट अस्ता तर RNA मदे यूरेसील प्रेजेंट अस्ता आ एक पॉइंट अई तो मी लक्षा ठ्योशक ता पाचवा पॉइंट मनों DNA मदे थाइमिन प्रेजेंट अस्ता आनी RNA मदे थाइमिन चा जागे वर यूरेसील प्रेजेंट अस्ता Purine pyramiding equality not found in RNA due to its single stranded structure RNA मदे या प्रकारे single stranded structure असलिया मुए जे Purine आने pyramiding चा pairs आपन DNA मदे DLA चा double strand helix मदे पाहतास्तो या प्रकारे कि थास्तु माला pairs पाहिला मेरताद Purine आने pyramiding चा त्या pairs आपलेला RNA हे single stranded असलिया मुए पाहिला मेरत नहीं कि वा त्या present नस्ताद RNA strand is usually found folded upon itself in certain regions और entirely कही कही ठीकानी हे जे RNA आहेद हे कही ठीकानी या प्रकारे फोल्ड होतास्ताद स्वता होन ते कही ठीकानी फोल्ड होत जाताद Most of the RNA polynucleotide chains start either with adenine और guanine आनी हे जे काई RNA changes अस्ताद हे एकतर adenine ने start होतास्ताद कि वा गवानीन ने start होतास्ताद मंजेस जे आता या प्रकारे जर तुमी आरेने च स्ट्रक्चर भगितला तर त्या मदेस ग्यात शुर्वातीला एकतर तुमाला adenine दिसेल किवा गवानीन दिसेल या पसुन अडिनीन ने कि वा गवानीन ने स्टैची सुर्वात होतास्ते RNA चे तीन टाइपस अपलेला पाहला मेगा ते मंजे mRNA दुसरास तो tRNA पहलास तो mRNA दुसरास तो rRNA अनी तिसरास तो tRNA आता हा जो चार्ट आहे हामी पहले तुमाला mRNA मंजे नेम को काई rRNA मंजे नेम को काई आनी tRNA मंजे नेम को काई ही समझो लया नंतर हा चार्ट तुमाला अगदी easily समझना रहे आनी in short लक्षट है उन्हें साथी तुमाला हा चार्ट में इते दी लेला है तो आपन याचा नंतर आदी आपन mRNA मंजे काई ही लक्षा दियो mRNA mRNA मेसेंजर आरेने असपन मतला जाता mRNA काई मतला जाता messenger messenger मंजे इस काई तै नावा तुमाला लक्षा दियो मेसेच जो पास करतो तेला messenger RNA आसा मतला जाता mRNA काई जेनेटिक इंफरमेशन फर आरेंजिंग amino acids in definite sequence it is a linear polynucleotide linear मंजे एका लाइनिद polynucleotides तै मदे प्रेजेंट जाता test प्रमानी या एका लाइनिद polynucleotides प्रेजेंट अस्ता test प्रमानी ते काई करता स्ता तर जेनेटिक इंफरमेशन क्यारी करता स्ता जाचा मदे जांगित लेला स्ता की amino acids एका definite sequence मदे एरेंज करा आशा प्रकरे वेगवेग्या प्रकार्चे definite sequence तयार जा लेकी मग वेगवेग्या प्रकार्चे प्रोटीन्स तीथा फोर्म हो शकतात मनों यह जे काई DNA कड़ून मेसेज जेत अस्तो तो DNA कड़ून एनाड़ा मेसेज mRNA हे पुड़े ट्रांसपर कराता स्ता आता बगा हाँ एक सेल आहे यह सेल मदे नुकलियस प्रेजेंट आहे यहां नुकलियस मदे काय प्रेजेंट अस्तो यहां नुकलियस मदे DNA प्रेजेंट अस्तो जे हेरीडिटरी मटेरियल अस्तो आनि ह्यां हेरीडिटरी मटेरियल जवस mRNA पन प्रेजेंट अस्तो mRNA हाँ linear sequence मज़े प्रेजेंट अस्तो एका linear polynucleotide chain मज़े तोती तो प्रेजेंट अस्तो आणि जावे हाँ DNA या mRNA ला message देतो कि आपलेला आता या या प्रोटीन ची गरज आए दस आता जेवन केल तो जेवना नंतर आपलेला digestive system मदे digest होन्या साथी digestive juice तयार करावा लागते तया साथी चाही acid तया ठीकानी तयार होना गरचे चासता आनि ते digestive acids चे असता ते तयार होन्या साथी amino acids चे एक definite sequence तयार करावी लागते मतावे हाँ DNA या messenger RNA ला इनफर्म करतो की आतार या या प्रकारच प्रोटीन अपलेला है अमाईनो एसीड ची sequence कीवा तयाला सापन काई मन्तो प्रोटीन तयार कराईचा आहे महाँ mRNA बाहेर चा बाजूला गेल्यावद इता क्रोमोजम प्रेजेंट असता क्रोमोजम मन्जे काई असता प्रोटीन बनोनेची फेक्ट्रियस ते क्रोमोजम मन्जे प्रोटीन बनोनेची फेक्ट्रियस अ मतला जाता या क्रोमोजम जवर tRNA आणी rRNA प्रेजेंट असता या क्रोमोजम जवर rRNA प्रेजेंट असतो आणी तयाज बरोबर tRNA सुद्धा तयाठीक आणी प्रेजेंट असतो तर हाँ मेसेंजर आरेने जो असतो तो आर आरेने कड़े ये तो आणी तेयाला सांगतों की आना अपलेला या फ्रकार्ट ज़ा आमाईनो मेसेज रेड गरतास्टो हे काम, मेसेज ट्रांसफर करनाच काम कोन करत, या प्रकारे मेसेज कोन घ्योनेत, तरत M RNA हा मेसेज घ्योनेत असतो DNA कडून, क्रोमोजूम कडे, जो R RNA प्रेजिन्ट असतो, तेचा कडे मेसेज आनून देनाच काम, M RNA करत असतो इट अकाउंट्स, 3% of cellular RNA, जेवड़ा cellular RNA अपलेला पाहला मेर तो या प्रकारे जो cellular RNA आपन सिंगल स्ट्रांडेड आरेने पहात असतो, तेचा की 3% जो कई असतो, तो M RNA प्रेजिन्ट असतो, मेसेंजर आरेने असतो तेचा मेदे M RNA कैरीज, M RNA मन्चे सकता ती लक्षात क्या, मेसेंजर आरेने मेसेंजर आरेने मदे मेसेंजर वरुन लक्षात ही, मेसेज जो सेंट करतो, पास करतो, तेखला मेसेंजर महा आरेने मेसेंजर आरेने असतो, तेला इनीशियल M लक्षात गेतला है तेचा, आणि मनों तेला मतला गेला है M RNA M RNA कैरी जेनेटिक इन्फर्मेशन बगा जेनेटिक इन्फर्मेशन कैरी करतो, पार एरेंजिंग आमाइनो एसेड सीन्देफिनाइट सिक्वेंस आमाइनो एसेड एक का डेफिनेट सिक्वेंस मदे एरेंज करा, असजा वेई DNA कडून ओर रेते DNA का यसतो, तर हेरी डिटरी मटेरियल असतो समझुन यहां अफ्रत्यक और्गानिजम, लीविंग और्गानिजम मझला इसेल असतो यहां मझदे का प्रेजेंट असतो, एक न्योकलिएस प्रेजेंट असतो जो बाहेर चा बाजुला प्रेजेंट असलेला क्रोमोजोम आनि तैचा जवस प्रेजेंट असलेला आर आरेने आनि ती आरेने ला एम आर आरेने आनि ती आरेने ला तो मेसेज सेंट कराईच ताम करतास्तो तो तीथुन मेसेज आर आरेने, यारेने आनी प्रोमोजूमला देतास्तो। काई मेसेज देतास्तो। तर एरेंज अमाइनो आशिड्स इन डेफिनाइट सिक्विन्स त्या वे त्या ओर्गानिजम मदे जी कई रियक्षन होना रसते गर्जेची रियक्षन होना रसते, त्या साथी लागनारे जे आमाइनो आशिड्स इसताथ ते एका डेफिनेट सिक्विन्स मदे तयार करा अशिजी ओर्डर डियने देतास्तो। ती डि ओर्डर मेसेंजर आरेने पुडे पास करतास्तो। कैरी करतास्तो। जसा आता एका द्वेस जेवन जालेला है आनि त्या आंतर डाइजेस्टिव प्रोसेस चालू होना रे, डाइजेस्टिव रियक्षन स्टार्ट होना रे, त्या वे डि रियने है, एम आरेने वे, काही मेसे सेड़ करतास्तो। कि आता हैं डाइजेशन साथ ही लागना रा-टे दा इस ट्यूस टयार करें दा परो टीन आपना रosse चे यास बसलिए और ही उच्थै कुल्ब ख़। एक स्ट्व्यंच स्ट्व्या ख़े जैनेटिक इन्फॉरमेशन कोड़ चा रूपा मदे मेसेंजर आरेने हाँ आरेने कड़े पास करता स्थो इट अकाउंट्स थी परसेंट आफ शेलुलर आर्ने टोटल जे सेलुलर आर्ने अस्ता तेचा तीन टके ये यम आर्ने थिता पुर्णा शेल मदे प्रेजंट अस्ता इट्स मॉलिकुलर वेट इस सेवरल मिलियन mRNA molecule carrying information to form a complete polypeptide chain is called cistron त्याला cistron असा मतला जाता जी काई information तो carry करता स्तो mRNA त्याला cistron असा मतला जाता त्याला cistron त्यावे तुमाला या प्रकाची definition त्या मदे एक्स्प्लेंट करा वी लागें mRNA molecule carrying information to form a complete polypeptide chain to form a complete polypeptide chain is called cistron बगा या प्रकारे स्ट्रेट लीनियर लाइन मदे polypeptide chain फॉर्म जालेने तुमाला दिशता है आणि या पुर्णचे इनवर काय असतो तर information असतो जेनेटिक information ते जारली लेली असते कोड चा रूपा मदे आणि यालास मतला जाता cistron तेचा एका फायू प्राइम ला इनिशियेशन कोडान प्रेजेन असता फायू प्राइम कडे इनिशियेशन कोडान प्रेजेन असता पहले तीन जे कोडान असता ते इनिशियेशन कोडान असता आणि शेवर्चे तीन जे कोडान असता ते टर्मिनेशन कोडान असता Size of mRNA is related to the size of message it contains तेचा mRNA वर जेवड़ा size मदे message दिला जातो जेवड़ा size polypeptide chain बनवाई चे या चे कोड दिले जाता तेवड़ा size चा तो त्यार वेचा mRNA तयार होतास तो मन्जेज जर चोटा आमाईनो असिट्स बनवाई चा सेल तर तेचा वर अगदी कमी प्रमान अत जेनेटिक इन्फोर्मेशन अपलाला पाहलाम है ते अंजल कुप मोटा प्रमाना तामाईनो असिट्स बनवाँने ची प्रोसेस असेल तर तेचा वर जास्त प्रमाना जेनेटिक इन्फोर्मेशन चे कोडिंग दिस सतिल याचा चार्त साइज ही तेया जेनेटिक इन्फोर्मेशन चे मेसेज वर डिपेंड़स ते ये मारेनी ची साइज सिंतेसिस ओप ये मारेने बिगिंज एट फायू प्राइम ला तेजी सुर्वात होतास ते ये अण्ड ओप डिएने स्ट्रेंड एड टर्मिनेट्स अट त्री प्राइम आनि थी प्राइम कडे थे एंड ओतास तर आनि 5 प्राइम ला इनिशियेशन कोड़ान पहले तीन चे कई तुम्हाला लाइन्स दिशता है तन्ना इनिशियेशन कोड़ान मतले जाता आनि 3 प्राइम ला शेवट्चा जा तीन लाइन्स दिशता है तन्ना टर्मिनेशन कोड़ान मतले जाता RNA चाप उड़ सा टाइप आहे RNA small r RNA r मंजे का है small r मंजे का है ribo zomal RNA ribo zomal RNA जो है ribo zomal पन मंटा है इन दो माला पर आपन जन्रली ribo zomal RNA असे तेला मना तस्तो मनों तेला r RNA आसे नाओ दी लगिले तर हाँ RNA काई करा तस्तो तो ribo zomal काई पार्ट तस्तो 50 to 60 percent पार्ट तस्तो कसला ribo zomal it accounts 80 to 90 percent of the cellular RNA जोड़े RNA प्रेजेंट हस्ता तेचा 80 to 90 percent of RNA ही प्रेजेंट हस्ता मनजेश का है सगया जास्त प्रमानात RNA प्रेजेंट हस्ता सेल मदे it is synthesized in nucleus ते nucleus मदे तयार होता कर्लांड बगा एका scientist चा नाव या ठीकानी आपन पातो है कर्लांड 1960 डिस्कावर्ड इट मनजे आर आरेने है कोनी शोधुन काड़नेला है कर्लांड या scientist ने अपलेला ही टर्म शोधुन दिलेली it gets coiled here and there due to intra-chain complementary base pairing आर आरेने गेनरल गी single stranded अस्ता आसा आपन पाहिला अपन त्यानन तर आपन हेही पाहिला कि ते काही काही वे स्वता इटसेल काई ठीकानी फोल्ड जालेले अपलेला पाहिला में अदस्ता आशा प्रकारे तर देहे जे फोल्ड जालेला अपलेला दिस्ता है तार आरेने तर ते फोल्डिंग अपलेला जंडली या मदे पायला मेत है आशा प्रकारे ते फोल्ड जले स्वता भोतीच आणि आशा प्रकारे ते फोल्ड जले मुले काय होता कि तेंचा मदे एक कॉंपलिमेंटरी बेस पेरिंग तयार होता है यह बगाए यह प्रकार कोंप्लिमेंटरी ॹ्स इस पेरिंग यामधी तैयार जाली पणि हामधे का तैयार तैयली दिसते कारण यहाई के नुक्लियुक्लियों टाइट की सिओंड प्रेजंट आहे तरो यहाई यहाँ बाई च्षº2 आ प्रेजंट आ आणि दुसर्या चैन वर्चे सुद्धा नुक्लियोटाइट से आतल्या बाजुला प्रेचेंट आहेत अनुना स्तैंचा मदे हां बॉन्ड तयार जालेला अपलेला पायला मेतो आणि हां बॉन्ड तयार जालेला मॉले काहे होतो तर एक स्टैबिलीटी या आरेने ला एत अस आरेने चा पुर्चा टाइप आहे टी आरेने टी आरेने मनजे काहें टी फोर ट्रांसपर ट्रांसपर या वर्ड वरुन तुमचे लक्षा तेल की जो आरेने ट्रांसपर करन्याचा काम करता से के लेसेज्ज ट्रांसपर के ला नंतर ते मेसेज ची ऑऽरदर घितल ला नंतर तो काहे करता से अमाहेंऊनों असेड की पूर्णों सेल बालिट पर टिकानी पसर लेले नंप लेला और या अप्रकारेा के कoi आमाहेंबन्गिनों असे ऊत्प Sanders काम प्रेजang संभ की आरें सबक्रोमोज मत अबंगाई रोटिन फेक्टरी प्रेजेंट है आशे लग्षा देता गोला इस Cabinet करतार्ता DAVID samen यृ नियुतारभी टालेएं यृ क theorem करते अरेने गल्यूनी मपोड़ा सरुगधर्त घान साटी करते हैं संफ चाहे अशाँ लागना रस्ताग ते आमाईनो एसेड एका लिनियार चेन मदे फोर्म करून ते प्रोमोजम कडे आन्याच काम tRNA करतास्तो ट्रांसपर आमाईनो एसेड ट्रांसपर करनेच काम tRNA करतास्तो tRNA molecules are much smaller consisting of 70 to 80 nucleotides tRNA मदे फक्त 70 to 80 nucleotides present अस्ता मनुनाज है tRNA ला smallest of RNA मदे सग्याद smallest असलेला मझे या तीनाई टाइप्स मदे mRNA, rRNA आनि tRNA मदे smallest RNA मझे tRNA असतो जो tRNA आहे त्याची डाइग्राम या प्रकारे तुम्हाला टेक्स्बुक मदे पाहला मेल figure 6.15 पाहन तो आहे tRNA जैचा मदे तुम्हाला आत्ता परेंत RNA हा सिंगल स्ट्रांडेड पाहला में आला होता पन तो जे वास तुम्ही आर आरेने पाहला तो सेल्प काई ठीकानी फोल्ड जालेला तुम्ही पाहला होता या प्रकारे तर टी आरेने मदे मात्र तैचा स्ट्रक्चर या प्रकारे आर्म फोल्डेड असता मझे चार प्रकार चे अशे या प्रकार सा आर्म या ठीकानी तयार सालेला ता निया हाँ जो शेप असतो ग्रीन कलर चा मी जो शेप तयार के लेला आहे आता ये चा भूती हा शेप मनजे ग्रीक लेंग्विज मदे जर पाहला तर क्लोवर लीप सरका हा दिस्तो टी आरेनी जा शेप हा ग्लोवर लीप सरका आप लेला पायला में अतसतो मनों तेच नाव स्वारी तेला चार प्रकार चे आर्म प्रेजेंट असता हे तैनी सांगित लेला हे आणि तेच शेप से ग्लोवर लीप शेके लेला हे बगा इट इस अल्सो सिंगल स्रेंडेट बट तू नंबर ओप कॉंपलिमेंटरी बेसे सिक्वेंश आप्तर पेरिंग तेचा मदे आशा प्रकार चे पेरिंग पहला मेताथ भर्पूर प्रमानाथ आनि का होद द कॉंपलिमेंटरी बेस तयार होता तेंचा मदे इट इस शेप लाइक क्लोवर लीब या प्रकार से क्लोवर लीब सारकाश शेप तेचा मदे तयार होतास्तो होली नावाचे जे साइन्टिस्ट होते तैनि 1965 मदे टी आरेने आपलेला रिसर्च करून आपलेला ही टाम दिलेली कि ती आरेने आचा आचा अचा प्रकार्च आरेने असे थो आरेने चा टाई पच्तो अनि त battle work आवाधे अधि्शा त्रांस्पर करू आण्यों आ जांच तो काम करता स्तो आशा प्रकार्च रिसर्च होली यहांनी के म मुने तैनना त्यारच रिसर्च्च dual απο Commerce Similarly $hels स्पापट करी लिउस्षट को शेकेश काटी में 20 water ग्यानेकर मुखते खुछण बनेंट शेके पर्तिक्वण जर्चिंट कें शोज्जों कि में 208 धेना के सीर्च कर वह सब् rein गोला करून ते ट्रांसपर करून आनने चा काम एका जागे वरून दुसरे जागे वरू नेने चा काम कोन करतास्ता तर टी आरेने करतास्ता following four parts can be recognized on टी आरेने पुट्चे जे चार पार्ट अपलेला एथा दिशता है या डाइग्राम मदे सुद्धा तुमाला ते दिशता है डी लूप मने डी एच्व अर्म जो दिशतो एत जाला डी लूप असपन मतला जाता किवा ध्य हाइड्रोक्जी यूरियसील लूप असपन जाला मतला मन्तात की वा ते असत अमाईनो एसिट रिकोगनाईजेशन साइट या साइट वर अमाईनो एसिट रिकोगनाईज के ले जातो डी लूप वर अमाईनो एसिट रिकोगनाईज के ले जाता तेन अंतर दुसरा पाट असतो अमाईनो एसिट बाइंडिंग मंझे ते amino acid recognize करूँ ते bind करने चा काम इथा कोन करता सता बगाई तो दिलेले amino acid attachment side मंझे इथा amino acid त्या मदे attach होता सता त्या side ला मठलगा तो amino acid binding side amino acid binding side कीवा accept stem असपन तेचा नाओ दिलेले आहें तिसरा पाट असतो anticodon loop anticodon loop जो असतो तुम्ही अत्तास पाईला की जो rRNA असतो त्याच structure यहाँ प्रकार यापन लक्षाद गितलो तो आर आरेने चा स्ट्रक्चर जर तुम्ही चांगला प्रकारे अत्ता माक्षा पैरेग्राप मदे मी तुम्हाला शिकोल आर आरेने या प्रकारे linear sequence मदे प्रेजेंट असतो आन तेजे शेवट चे मजे 3 प्राइम करचे जे लूप असता ते लूप आनी 5 प्राइम करचे जे लूप असता ते आशा प्रकार चे ही लूप या एंटिकोडान लूप ला मैं छोताँ आनी एक मेकानना ते मेसेज देना चे काम करता थे अंटिकोडान लूप आनी आर आरेने चे इनिशियल आन टर्शेरी लूप चे जे ज़ता ते एक मेकानना फिक्स हूँन एक मेकान कडे मेसेज ट्रांसपर करता त्यान अंतरचा सउथा पार्ट आहें राइबोजोम रिकागनाईजेशन साइट आणि मग या मदे या तीन गोश्टीन मदे तर ये लक्षात आला की पहले आमाईनो असिर्द आननी शोद ले या ठीकानी डाइगनोस के ले शोदुनान ले ते बाइंड के ले बाइंड के लियान अंतर मेसेज प्रमाने ते एका सिक्वेंस मदे आहे थे लक्षात गितला मग आता या अंचा पासुन प्रोटीन तयार करना साथी कशाची गरदास्ते राइबोजोम ची गरदास्ते आनि ती राइबोजोम शोदाईचा काम टी लूप करदास्तो ती लूप मनझे सकाय राइबोजोम रिकरगनाईजेशन साइट बगाया या टी लूप लाज राइबोजोम रिकरगनाईजेशन साइट असा पन मतला जाता हम आनि या मदे एक छोटा सासा लूप ती तपाहला में तो लूप अस तो वेरियेबल लूप त्री.. अन्पार्ड नुक्लियोतंडेट ब्रेजेंट क्यां से याण्ती त्री जे फिल्गी का रॉपस थी… मिन्वाद ऑफ्स ए। इन प्रॉद शन्मोन भ्रॉद य हम घ्रतंती है क्या, या रॉड्पमटोर मख़ाद चैन चाशी ते मैच होतास तत पेयर होतास तत दस्पेसिपिक कमाईनो असिड्स इस एटेच एट ट त्री इंड इन एक्सेप्टर स्टेम ओब खलोवर लिप आफ टी आरन अ मगते स्पेसिपिक कमाईनो असिड्स हे त्या क्लोवर लिप तरी प्राइमम ला काय होताओ ँवाताओ एक्सेप्ट उटस तए एक्सेप्ट स्टेम दहिते तुमारा इयं तर यह जी काई डाइग्राम दुमारा शोंकली BC याइँ ही डाइग्राम् जर नीट पाई ले आनि ते-चा डिस्क्रिप्शन चांगले प्रकारे तुम्ही स्वता एएचा टी आरेने मदे चार पार्ट्स आपलेला पाहला मेर तेस प्रमाने तेस प्रमाने तेसक लोवर लीप चै शेप मदे स्रक्चर असत होले या साइन्टिस्ट निते अप एति टम अपलेला दिलेली आहें तेस प्रमाने तेच पहला जो पार्ट असतो तो असतो डियेचु आम दुसरा असतो अमाईनो एसीड बाइंडिंग साइट पहला आम आद दुसरा बाइंडिंग साइट आम आनी तिसरा असतो एंटि कोडन लूप आणी चौता आस्तो राइबोजोम शोध्याचा मंजेच काई राइबोजोमल रिककनाइजेशन साइट आणी जो एंटिकोडन लूप अस्तो तेचा वर है आ प्रकाचे तीन एंटिकोडन प्रेजेंट अस्ता जे ए मारेने वरुन जो मेसेज ये तस्तो त्या मेसेच ला पेर जाले तर यह इकड़ सा मेसेज ये ट्रांसपर होतास तो अश्या प्रकारे एमरेने मंजे काई आररेने मंजे काई अटि आरेने मंजे काई ये आपन सगलक्षा तेटल सापन पाई ले अता क्या यू टेल या आहा माधे आपलेला काई क्वेस्चनस देलेली त्या मथे दिला ए डिसक्राइब द स्रकुटर ओफ डिन अ मॉलीकूल एज परपोस्ट बाई वैट्सन एंड क्रीक थर वैट्सन एंड क्रीक यानी दिला जै डिने स्रक्टर तुमाला मांग्चा पेज बर पाहेला मेंना रहे त्य स्रक्टर तुम्हीं निट भगा तैछी डा लेबलिंग आहेद किती प्रकार्च लेबल कुटे द्याईचे आहेद हाइट हैट्रोजन बॉन कुटे दाखवाईचे ये सग तुम्हीं नेमक लक्षात गेतलो त्यानंतर दोन नुक्लियोटाइडस मदे किती अंतर आहे त्यानंतर एका टर्न मदे डियेनेचा एका टर्न लक्षाद ग्योन जर तुम्हीं लेबलिंग के लिए तर तुम्हाला आउट ओफ मार्क्स में हो शकता आनि त्याच डाइग्राम वरून पुर्ण जर तुम्हाला को त्री टू फोर मार्का साथी क्वेश्चन आलेला सेल तर ती डाइग्राम ड्रॉ के लानांत तैचा वर त्यानद अंतर चाक्वेश्चन है डिफरेंस बिट्विन डि एन्ड एन्ड आरेन इस ब्यकॉज आफ काई ओप्शन तुम्हाला दिलेले शूगर एंड बेस ए अंतर बी है शूगर एंड फॉस्पेट सी या है फॉस्पेट एंड लास्ट आइश शूगर उनली तरहे डि अने मोदली शोगर काया है तर डि ओकसी राइबोस शोगर exactamente अग डिफरंस अपलेला पाइलाटों त्यास प्रहाने डि अने मुदली जे बेस हसता पूरिन बेस पिडियामिड इन बेस तंधे डि अने यूरेसिल अप्सेन्ट अजतो अणि था इमीन प्रेजेन्ट अушत तर आरेने मदे युरेसील प्रेजेंट अस्तो आनि थाई मीं एपसेंट अस्तो या डिफ्रेंस चा बेस वर आपन शुगर एंड बेस हे अंसर देऊ शक्तो त्या नंतरा है डिफ्रेंस येट बिट्विन डिएने एंड आरेनी जा प्रकारे मी तुम्हाला आरेने चे पूर्ण क्यरेक्टरिस्टिक शिकोले तेचस कंपेरिजन ली तुम्हाला डिएने चे क्यरेक्टरिस्टिक सुद्धा सांगत गेली तेच डिफ्रेंस तुम्हाला या मदे लीता है नारेत या differentiate between DNA and RNA मदे तुम्हाला या ब्रकार्च डिफ्रेंस लिता है तिल What is nucleotide? जर तुम्ही चांगला प्रकारे पहला पासुन हे वीडियो पाइले ले असतिल Biomolecules जे तर nucleotide मंजे का हे तुम्हा चांगला लग्षता लसे nucleotide हे तीन ग्रूप पासुन तयार होता एक मजे शूगर, दूसरा फॉस्पेट आनि तीसरा nitrogen बेसेज शूगर, फॉस्पेट आनि nitrogen बेसेज म्योन तयार होना रहा ग्रूप ला nucleotide असमट लगाता How it is form? Mention the names of all nucleotides आनि ते कशे फोर्म होता आनि ते सगया nucleotides चे नाव तुम्हाला mention कराईला सांगित लेले आहे तर ते nucleotides चे नाव कोन ते असुशकता द Purin आनि Pyramiden हे दोन ग्रूप तया मदे जालेले असता nucleotides मदे आनि ते 5 form मदे तुम्हाला लग्षाठे वाईला सांगित लेले होते ते मनजे कर्ट आलू गोबी कर्ट आलू गोबी चे मीनिंग बायोलाजी मदे आपन C for cytosine, U for uracil, T for thymine, A for adenine, NG for guanine आशा प्रकारे लग्षाठे वनार होतो मनुना से शोर्ट ट्रिक में तुम्हाला सांगित दिये कि ते नेम्स तर लग्षाठे वाई चे असले नुकलियोटाइड्स चे तर आशा प्रकारे हे पास इनिशियल्स लग्षाठे वाजे चारू तुम्हाला नेम्स लीता है तील तर आलस्या प्रकारे अपन नुकलियोटाइड इतस सौरी आरेने चा पूर्णा पार्ट इतस हमपव लेला है नेक्स्ट पार्ट अपला रहना रे एंजाइम्स नेक्स्ट टॉपिक अपन बगना रहों एंजाइम्स झालस्मार पार्ट झालस्ट आरेने चार्ट आरेने जिए्या है